जवर्पूर के विजय नगर के एक घर में तीन जन्वरी की रात हुई चूरी का खुलासा पुलिस ने कर दिया है पुलिस ने सीसी टीवी फुटेज के आधार पर चोरों तक पहुंचने में सफलता हासिल की है दरसल विजय नगर की रहने वाली प्रग्या श्रमा ने चार जन्वरी को विजय नगर सानव में रिपोर्ट दूर्स कराई कि उनके घर में देजात घुसे चोरों ने नग्दी और सुनी चांदी की जीवरों पर हास साफ कर दिया फर्यादी की रिपोर्ट पर फुलिस ने शीयति की सारे CCTV फुटेज खंगा ले जिसके आधार पर आरूपी विक्की रजक उर्फ विकास और कनही अलाल की पहचान की गई कनही अलाल तो पुलिस की पकड में आ गया लेकिन विक्की रजक अब भी फरार है वहीं विजय नगर पुलिस कनही अलाल को हिरासत में लेकर पूस्ताज कर रही है और उसके साथ ही विकास रजक की तलाश जारी है वहीं चूरी किये गए सुने चान्दी के जीवर और नगदी कर लेक हैं अधे आए ऐसे अधे हैं आए अधे आए अधे आए अधे आए अधे अधे एक हैं जो आधे आए कर राए पुलिस्थाने में रिपोर्ट दर्ज कराई कि उनके यहां तीन तारिक को रात को करीब दो ढ़ाई बजे चोरों ने कुछ लोग घुसे हैं और उन्होंने उनके हां चोरी करी है उनको सुभा अलमारी का ताला तूटा हुआ मिला जिसमें से कुछ सुना चांदी के जेवर और लगबग 42,000 कैश गायब था तो इस बात की उन्होंने सूचना दी तो हमने सरगर्मी से पूरे इलाके के CCTV पूटेज चेक कराये मुखिर लगाये अपने तो CCTV कैमरे में दो व्यक्तियों का उस घर में घुसने का खुलासा हुआ वह CCTV जब हमने उसमें से पूछताच करी तो उनकी पहचान विक्की रजक और विकास रजक आधारताल निवासी वह कनहिया सोनी कोतवाली थाना चेत्र निवासी के रूप में होई तो उनकी हमने तलाश शुरू की जिसमें हमें सूचना मिली कि कनहिया सोनी जो है चैरी ताल का निवासी है और विक्की रजक जो है वो अधार ताल में श्रीधाम का निवासी है तो दोनों जगहों पर दबिश दी गई जिसमें विक्की रजक आ उसें हमें बताया कि एक सोने की चेंच वह इसी चोри में घई थीवह उसने पनागर निवासी दीपक पटेल सोने के घर पर दभेश दी तो इसमें सारे बारा हजार forgiving कैश भी कनहिया सोनी से हमने जबत किया दोनों को गिरफ्तार कर न्याला पेश किया गया डूनों posah 기न की तलाश अभी जारी है। वोर्पोर्ट वोईस आफ राइट